हाय फ्रेंड्स, मैं हूं आपकी दोस्त प्रीति आपके साथ। आज हम बनाएंगे Biscuit Ki Mithai. इसके लिए लिए है हमने मेरीगोल्ड बिस्किट। ये हमने एक पैकेट लिया है जिसमें दस से बारह बिस्किट आए हैं। मिल्क मेड लिया है हमने, आधी कटोरी हमने खोपरे का भूरा लिया है, दो छोटी चम्मच चॉकलेट पाउडर और आधी कटोरी इसमें हमने लिया है दूध पाउडर। यदि आप मिठाई एकदम डार्क ब्राउन कलर की चाहते हैं तो बिस्किट वाले मिश्रण में थोड़ा सा कोको पाउडर आप इसमें डाल सकते हैं। सबसे पहले हम इन बिस्किट को मिक्सर से बारीक पीस लेंगे। हमने बिस्किट को बारीक पीस लिया है। अब हम एक प्लेट में डालेंगे और इसमें ये चॉकलेट पाउडर डाल देंगे। अब हम इस मिश्रण को मिल्क मेड से मिक्स कर लेंगे। हम इस मिश्रण में दो बूंद वेनिला एसेंस डालेंगे जिससे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। यदि आप एसेंस पसंद नहीं करते हैं तो आप ना डालें इसे। थोड़ा थोड़ा मिल्क मेड लेकर आप इसे मिश्रण को ऐसा बना लेंगे जिससे इसकी गोली बन जाए। देखिए हमारा जो बिस्किट का मिश्रण है वो अब तैयार हो गया है। हमने इसका अच्छे से डो तैयार कर लिया है। आपको इसे ज़्यादा गीला भी नहीं रखना है। इस तरीके से आपको बिल्कुल जैसे रखना है जैसे इसकी गोली बन जाए अच्छे से। अब हम इसी में दूध पाउडर का मिश्रण तैयार कर लेते हैं। इसके लिए हम प्लेट में डालेंगे दूध पाउडर और खोपरे का बूरा। इसे भी हम मिल्क मेड से मिक्स कर लेंगे। देखिए हमारे दूध पाउडर का मिश्रण है वो भी हमने तैयार कर लिया है। अब इसे भी आप इस तरीके से गोल कर देंगे। अब हम एक प्लास्टिक पर हल्का सा घी लगाएंगे और एक चॉकलेट वाला जो मिश्रण है वो रखेंगे इस पे। हम इस पर इस तरीके से प्लास्टिक को कवर कर देंगे और हम इसे बेलन से बेल लेंगे हल्का सा। प्लास्टिक पे नहीं करना चाहें तो आप इस तरीके से कवर ना करें और ऐसे भी बेल सकते हैं इसे आप। इसे आप इस तरीके से अच्छे से मिलाते हुए बेलेंगे।
देखिए, इसे हमने बेलकर तैयार कर लिया है। अब हम इसी प्लास्टिक पर ये दूध पाउडर वाले मिश्रण को भी इसी तरीके से बेल लेंगे। देखिए, हमारा ये भी अब अच्छे से बेल लिया है हमने। अब हम इस बिस्किट वाले मिश्रण के ऊपर दूध पाउडर वाला मिश्रण को रखेंगे इस तरीके से, और इसका हम रोल बना लेंगे। इस तरीके से आप दबाते हुए इसका रोल बना लेते हैं। देखिए, इसका हमने रोल तैयार कर लिया है। इस तरीके से आप इसे दबाकर थोड़ा पतला कर देंगे रोल को। अब हम इस रोल को इस प्लास्टिक से कवर करके आधे घंटे के लिए फ्रीजर में रख देंगे, जिससे इसमें ये अच्छे से सेट हो जाएगा। इस तरीके से आप इसे फोल्ड करके इस पर आप रबर लगा देंगे और इसे आप आधे घंटे के लिए फ्रीजर में रख देंगे। आधा घंटा हो चुका है। अब हम इस रोल के पीस कर लेते हैं। ये अच्छे से कड़क हो गया है। अब हम इसके पीस काट लेते हैं। इस तरीके से आप पूरी मिठाई के पीस कर लेंगे। देखिए, हमने सबके पीस काट कर तैयार कर लिए हैं। देखिए, हमने सारे रोल के पीस काट के रख लिए हैं। हमारी बिस्किट की टेस्टी मिठाई बनकर तैयार है। इसी तरीके से आप भी बिस्किट की मिठाई बनाइए, खाइए और मुझे बताइए कि आपको बिस्किट की मिठाई बनाना कैसा लगा।